भी मौझूद है प्रधान मंत्री का काफिला पहुच गया है प्रधान मंत्री इस वक्त मुख्य मंत्री और मुख्य मंत्रियों की जो सम्मेलन था जो बैठक था उसको समाप्त करने के बाद अब उनका अगला कारिक्ट्रम है साथ में उत्तरप्रदेश की राजपाल आनंदी बैन पटेल वो भी मौझूद है और यहां पर जो इस स्वरवेद मंदर के करता धरता हैं जो लोग हैं उनसे वहां पर उनका स्वागत करने के लिए पहुचे हुए हैं तो प्रधान मंत्री स्वरवेद मंदर पहुच चुके हैं और जिस तरह से अभी हमारी सम्माता रीमा पाराशर जानकारी दे रही थी कि इस मंदर में भ्रमण करेंगे इसकी बारीकियों को देखेंगे जानेंगे समझेंगे बेहत खुबसूरत और बेहत अलौकिक अनोखा बना हुआ है यह मंदर बेहत दिव और भव स्वरूप है इसका आपने अभी देखा कि किस तरह से कमल क गुंबद इसका आकरशन का केंदर बना हुआ है हमारी समझातर रीमा पाराशर भी हमारे साथ में जुड़ी हुई है वो और जादा जानकारी देंगी यह इस मंदर की भविता देखते ही बनती है रीमा निश्चित तोर पर इसको बड़े ही जतन से बनाया गया होगा और य इसलिए इतना समय भी इसमें लग रहा है क्योंकि एक बारिकी का दिहान लखा गया है जिस तरह कि यहां पर मुंतियां लगाई गई है बाहर अगर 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 परिस्टर की बात करें तो उन सब में योग की अलग-अलग मुद्राओं का बढ़न किया गया है और उसक इस पूरे कारिक्रम से पहले उन्हें जाना है पंदिर परिस्टर के अंदर प्रधान मंत्री जा चुके है और वहां पर जो सद्गुरू है उनकी मूर्ती पर कुषपांजली अर्पित करेंगे प्रधान मंत्री जिए बाद तमाम जवास्तुकाला का प्रतीक यह भवता लि अब भवा भी जते हैं इस प्रतीक यह ठालई ऑर प्रतीकशुके हैं ओर उनके साथ मुख्य मंत्री योग्याद इतेनाथ राज्यपाल अनंदी बेक्ज़ पतेल कि देखें मंत्रों कि आवाज से आपने देखा होगा जिवातावरन को शुद्ध किया गया है और वातावरन पूरी तरह से अभी आपर शुद्ध हो चुका है मंत्रों चारण के साथ सभी अनुयाई यहां पर खड़े हुए हैं ओम कि ध्वनी के साथ यह बाद चुरू हुई जिस तरह से स्झाग प्रेधान मंत्री का किया गया है और इस वक्त प्रिधान मंत्रि आप परिसर के अंदर होच्ची कि जी बेहद महतपून ये एक खशन है रीमा और जिस तरह से पुदार मंत्री इस वक्त सदा फल देव, महर्शी सदा फल देव की मूर्ती के संबख्ष संभवता है और उनको वो नमन कर रहे हैं महर्शीयों का संतों का न सिर्फ नमन करना उनके साथ में एक आध्यात्मिक संबंद जोड़ना ये पुदार मंत्री की एक विशिष्ट चैली है, एक कला है और शायद यही वज़ा है उनको इतनी उर्जा मिलती है इस तरह के जो धार्मिक और आध्यात्मिक कारियों को आगे बढ़ाने के लिए और आध्यात्मिक उन्ययन के लिए वेद महत्वण यक्षण है और इस वक्त स्वर लहरिया गूश्ती हुई तमाम जो वेद पाठी लोग है जो वेद पाठी ब्रहमन है वो सस्वर उच्चारण कर रहे हैं इस वक्त तमाम वेद मंत्रों का प्रुदार मंत्री का स्वागत किया गया सस्वर गाउन के साथ में स्वास्तिक गान के साथ में और अब वो इस मंदिर परिसर को का डिरीक्षन करने के लिए आगे बढ़े हुए विल्कुल देखिए आगे बढ़े हुए और यह जो हमने वेदों का यहां पर उच्चारण कर देखिए कर देखिए कर देखिए कर देखिए कर देखिए प्सुपक्तों का लुट बाई टो कर दो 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 कर हुआ है कर दो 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 कर क्याहते हैं कर दो याद कर दो बांसी पस्टाम कर दो कि चुछ। झाल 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 तो प्रदान मंत्री ने इस पूरे विहंगम योग संस्थान का दावरा क्या इस सर्वेद बंदिर का दावरा क्या और अब वो दुबारा अपने गाड़ी पर बैश्